रायपुर से एक और एहम खबर है कॉंग्रिस पार्टी के आरूपों पर बीजेपी प्रेस कॉंफरेंस करके जबाब दे रही ले चलते हैं आपको प्रेस कॉंफरेंस में जोज भरने के दिफ्टी से आदनी परभारी जी का वो वक्तव्य था लेकिन उसको इलोग तील का ताड़ बनाकर पुरा भ्रहन की सिती पैदा कर रहे हैं आज ही का खबर है कि उम्रकेज की सजा काट रहे कांग्रेस के नेता सच्जन कुमार की जमानत सुक्रिम कोट ने रद कर दी है और सबको मालूम है कि 1984 में जब स्रीमती इद्रा गांधी की हत्या हुई थी तो राजीव आंधी जी ने कहा था कि जब कोई बड़ा पेड गिरता है तो धर्ती हिलती है तो ये सब नफरत फ्हलाने का काम है कांग्रेस का ये काम है और जिस तरह से सतीगर किबिनेट के बारे में दिये गए ब्यान को किसान का ये लोग आड़ दे रहे हैं कि किसानों के लिए अब सब्द कहे गए है जबकि सभा में ऐसी कोई भी बात किसानों के लिए नहीं कहा गिया है और भारती जनता पार्टी किसानों के प्रती कोई गलत भावना से बात करी नहीं सकती है बलकि भारती जनता पार्टी के सरकार में किसानों के हित चिंतन का काम हुआ है लेक द्धान बेचने में उनको कितने कठनाई हो रही यहाज उनकी चिंता करने के बजाए आज वभारते जनतापार्टी के उपर अरोप लगा रहे हैं आज धाई साल में पान सो से जाजा किसान आत्मोहत्या करने पर मजबूर हुए है ये इस कॉंग्रेस की सरकार का चरित्र यहां 36 गड़ में है आज रोज प्रदेश में साथ आठ दुसकरों के मामले हो रहे हैं सराब बंदी का वादा करके लोग घर-घर सराब उंचा रहे हैं जिससे माता बहनों का जीना भी प्रदेश में दुभर हो गया है और इस तरह से नाकामी छिपाने के लिए इस तरह से लोगों को भरम पैदा करने का प्रयास कांग्रेस के द्वारा किया जा रहा है आज इनके बिधायकों में मंत्रियों में आपस में जगड़े चल रहे हैं तो बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष को आप सुन रहे थे कॉंग्रेस पार्टी ने जो आरूप लगा है पिछले दिनों प्रभारी के बयान पर उस पर आपत्ती जुताई कॉंग्रेस ने कहा कि विरोत करेगी और इस पर बीजेपी की मौन होने पर भी कटाक्च किया था बीजेपी उसी का जवाब दे रहे है प्रेस कॉंफरेंस करके और बता रहे है कि उनका मंतव व्यासा नहीं था